अस्सलाम वालेकुम। तो अभी मैं बना रही हूँ Chicken Kheema Samosa. चिकन का खीमा लेंगे, कुछ वेजीज लेंगे, कुछ सॉसेस होंगे और जो हम घर की चीज़ें यूज़ करते हैं उससे हम समोसा बनाने वाले हैं। थोड़ा मेयोनीज़ है, चीज़ है। तो चलो इसकी रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। मैंने चिकन लिया है, चिकन कीमा घर पर ही कीमा बनाया है, या तो आप बाहर से लो या घर पे मिक्सर में, फूड प्रोसेसर में बना दो। उसमें डालना है दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक टेस्ट के हिसाब से। वन टीस्पून डालेंगे काली मिर्च पाउडर और उसमें साथ में डालेंगे चिली फ्लेक्स एक चम्मच और ऑरिगेनो एक चम्मच। बस अब इतना ही मसाला डालना है। इसको लगा के हम कुछ टाइम तक छोड़ देते हैं। मैंने इसको पंद्रह बीस मिनट छोड़ दी थी। अगर आपके पास टाइम कम है तो बस ये लगाकर डायरेक्ट हम चलते हैं इसको पकाने के लिए। तो पैन में थोड़ा सा बटर या ऑयल डालकर आप इसको डाल दो। पहले हम अदरक लहसुन डाल चुके हैं तो वो नहीं डालेंगे इसमें। इसको थोड़ा सा डालने के बाद मिक्स कर लेती हूँ, थोड़ा छोटा छोटा कर लेती हूँ, क्योंकि मैंने घर पर बनाई थी खीमा, इसलिए मैं ये कर रही हूँ। अगर आप बाहर से रेडीमेड मंगाते हो तो ये करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ शिमला मिर्च। एक शिमला मिर्च है बारीक कटी हुई है, वो इसमें डाल देना है। उसके साथ डालूंगी एक चम्मच थोड़ा सा शक्कर डालना है, एक चम्मच या आधा चम्मच। अगर आप अवॉइड करना चाहते हो तो बिल्कुल अवॉइड करो। गाजर डाल रही हूँ ग्रेट करके, एक से डेढ़ गाजर इसमें डाल सकते हैं। और विनेगर डाल दूँगी एक चम्मच। दो चम्मच डाल रही हूँ चिली सॉस, दो चम्मच उसी के साथ डाल देंगे सोया सॉस और उसके ऊपर डाल रही हूँ मैं टोमेटो केचप। बट अगर आपको टोमेटो केचप और शक्कर दोनों में से कुछ एक ही चाहिए तो आप एक ही डालो और टोमेटो केचप डालो, फिर शक्कर आप अवॉइड कर सकते हो। क्योंकि बच्चे खाने वाले थे तो मैंने थोड़ा सा इसको स्वीट रखी थी, थोड़ा अच्छा लगता है इसका टेस्ट इसीलिए। अब इसमें डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। तो चिली फ्लेक्स दो चम्मच डाल दो और उसी के साथ डाल दो ऑरिगेनो और काली मिरी। तो काली मिरी डालना है वन टीस्पून और ऑरिगेनो भी डालना है वन टीस्पून। बस इतना डालकर आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी चिकन पक चुका है हमारा, बस यही पूरा अच्छे से मिल जाता है तो हमारी कुकिंग इसकी हो चुकी है डन। खीमा है, जल्दी बन गया है खीमा, इसीलिए इसको ज़्यादा पकाने की या दम देने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हमारा ये रेडी हो चुका। अब जब ठंडा हो जाता है तो इसमें हम डाल देंगे मेयोनीज़। तो मेयोनीज़ मैं एक या आधा कप के जितना डाल रही हूँ, आपको जितना चाहिए आप उस हिसाब से डाल सकते हो। उसी के साथ डाल देंगे इसमें दो से तीन चीज़ क्यूब, तो वो इसमें डाल दो। आपको मोज़रेला चाहिए तो मोज़रेला डालो, मैं प्रोसेस चीज़ यूज़ कर रही हूँ। बस इसको मिक्स करके हम फिर डायरेक्ट चलेंगे इसको फोल्ड करने के लिए। तो मैंने मैदे का जो घोल बनाते हैं वो भी रेडी कर लिया है और हमारा फिलिंग भी रेडी हो चुका है। अब लेना है एक समोसे का जो शीट है उसको इस तरीके से आप फोल्ड करके समोसा बना सकते हो। बस इसका जो आपको एजेस है, जो कॉर्नर्स है, उसको बराबर फोल्ड रखना है, मतलब उसमें ज़्यादा खड्डे नहीं रहना चाहिए जिसमें से उसके तेल अंदर चला जाए। और अगर कभी ऐसा होता है बनाने में रह जाता है तो आप मैदे के घोल में डिप करके उसको थोड़ा सा बंद करके फिर फ्राई करना, ताकि जो ऑयल में हम फ्राई करते हैं तो पूरा ऑयल समोसे के अंदर नहीं चला जाए। तो बस इसको बराबर सा हम फिल करते हैं। उसके बाद इसको बड़ा बड़ा ही कस के फोल्ड करेंगे ताकि ये अंदर तक ना जाए, कुछ जगह ना रहे ऑयल को अंदर जाने के लिए।
और इसको सिक्योर कर देंगे मैदे के गोल से। तो हमारा समोसा भी फोल्डिंग हो चुका है रेडी। समोसा सारे ही ऐसे बनाते हैं। मैंने इतने क्वांटिटी में लगभग 24 से 25 समोसे बन गए थे। तो आप इसमें से देख सकते हो आधा किलो में अच्छी क्वांटिटी बन गई थी। फिर हम इसको फ्राई कर देंगे। बहुत ज़्यादा हाई पे फ्राई करोगे तो वो बबल्स दिख कर आते हैं समोसे पे, तो आप उस हिसाब से फ्राई करो, या आपको अगर स्टोर करना है तो आप इसको स्टोर करने के लिए रख सकते हो। टेस्ट मैं बता दूँ माशाल्लाह बहुत अच्छा था उसका टेस्ट। तो अगर कुछ गेस्ट भी आ रहे हो तो आप इसको बना के ट्राई कर सकते हो या Snacks में भी बना के खा सकते हो। अभी हम चलते हैं, मिलेंगे दूसरी रेसिपी के साथ, दूसरी वीडियो के साथ। सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। हम चलते हैं अभी, मिलेंगे दूसरी वीडियो में। अल्लाह हाफिज़ और दुआओं में याद रखना।